स्वागत एक बर फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल फैंटेसी बस पे हम यहाँ बात करेंगे बंगलादेश और इंग्लेंड के बीच में जो मैच नमबर टू यानि सेकंड ओडियाई खेला जाएगा इसके बार में फुल प्रिव्यू ले गाया है पूरा वीडियो द काफी मदद मिलेगा यह मैच भी जो है मीरपूर पर ही खेला जाएगा अगर हम बात करें ओवराल मेरपूर का जो ग्राउंड रहता है तो वह कैसा भीएव करता है देखो न्यूटरल विकेट रहता है स्लाइट एडवांटेस फोर स्पिनर्स पेसर्स को तो हेल्प रहती है तो यहां पर डिसेंट स्कोरिंग हुआ ठीक है ना उतना ज्यादा ना उतना कम और उसके अलावा इस्पिनर्स ने 20 और पेसर्स ने 30 विकेट लिये हुए थे इसमें भी आप देख रहेंगे इस्पिनर्स ने 20 विकेट लिये हैं जबकि पेसर्स जादा ओवर कराते हैं ठीक है इसका मतलब यह नहीं कि सारे स्पिनर्स भर लेने या पेसर्स को बिल्कुल ही नहीं लेना है मैंने आपको बोला ऑवराल बैलेंस ट्रपोर्ट बट स्लाइट एडवांटेस वर स्पिनर्स इन कमपरेजन टू अधर डिपार्टमेंट ठीक है आप देखो दोनों ही टीमों यह लोग इनके सामने अच्छे खासी ओवर डाल सकते हैं इसके अलावा जो बंगलाद इसकी प्लेइंग लेवन है विद रीसेंट इसकोड यह आप देख सकते हैं इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है तब ही में एक बाल लिटन दास साकीब मैरी इसन्बिरास तैजुल मुस्ताफिज रह्मान इवन अन्नेजमल उसन सेंटो ने लास्ट में अच्छी पारी खेली मुस्विकर रहीम अच्छा खेल सकते हैं इनमें भी छमता है ठीक है इनके जो पावर प्ले के बॉलर है शाकीब तासकीन इमद देथ में यह चारों में से कोई भी आ सकता है इनकी कोई भी शेयर कर सकता और वह वर संतों के खाते में जाएगा अब इनके प्लेयर वाइब का आ येउलौ कलर से मेंचिन कर दिया अगर आपको इसका ओवर ओल स्टैड्स देखना है तो यह balling से और यह betting से इस प्रकार से आप इनका overall stats देख सकते हो क्योंकि यह चीज़े आपको समझा देगा कि हाँ इस player का stats अच्छा है या बुरा है और आपको यह चीज़े पता रहेंगे कि किस player का कैसा stats है तो जब हम आगे team बनाएंगे तो हाँ पर आपके पर आज अगर दीतना है तो आप vision alone को download कर सकते हो reason यहां पर आपको daily free giveaway खेलने मौका मिलता है तो अगर अभी तक आपने sign up नहीं कहा है vision alone पर फटाफट sign up करो और giveaway में participate करो और free में पैसा कमाओ कमाये हुए पैसे को instant withdrawal भी कर सकते हो अभी sign up करो video के description में जो link दिया है तो वहाँ पर आपको 500 के sign up bonus भी मिलेगा जिसका कि आप use भी अच्छा खासा कर सकते हो इसके बाद lowest entry fees है long term तक benefit मिलता है rankless का protection रहता है अगर rankless होता है तो वह आपको refund हो जाता है smaller leagues में और leaderboard का giveaway भी चलता रहता है वहाँ पर आप अलग से पैसे और कमा सकते हैं quick customer support है batting fantasy, balling fantasy, reverse fantasy यहाँ पर आप अलग-अलग type की fantasy खेल के पैसे कमा सकते हैं तो बहुत मौके पैसे कमाने के बस फटा फट जाओ video की description में link है sign up कर लो इसके बाद अगर अभी तक आपने जैसे आप lowest entry fees यहाँ पर देख रहे हैं तो deposit करके भी खेल सकते हैं लिए के description में link दे दिया गया है और काफी लोग लाइक नहीं कर रहे है जो निया fantasy रूल आया है ड्रीम पे 10 एका combination तो काफी लोग पूछते भी हैं comment में तो आप लोग 7-4 का combination यहाँ बना के खेल सकते हैं यहाँ पर नया rule नहीं है तो आपके लिए अच्छा रहा है यहाँ इस्किल्स का आप जादे यूज़ कर पाऊगे इंग्लेंड के प्लेंग लें उनकी बात करें तो overall इनके सारे ही player important है और इसलिए मैंने निशान नहीं लगाया बट जेशन रॉय का form अच्छा नहीं है फिल्ट कैसे बले बाज आगे बात करेंगे जब टीम सेलेक्ट करेंग इनका स्कोर लास्ट में 114 उसके अलावा विल जैक्स ने दो एक विकेट मौयन अली दो विकेट क्रीश वोक्स का एक विकेट आदिल रसीद दो विकेट मार्कोड और जौफर आर्चर दो दो विकेट यह आप लास्ट मेंच के performance देखते वी चल सकते हो इनके जो पावर प् प्रिस वोक्स जोफरा अर्चर मारकोड और आदिल रसीद इनके में बॉलर है मौयन अली में जो की आदिल रसीद को असिस्ट करते है उसके बद विल जैक्स भी है तो यह आदिल रसीद और मौयन अली पांचवे गिंदबास के रूप में खेल रहे है ठीक है तो ध्यान सब्सक्राइब इनके भी प्लेयर वाईज इस्टेट्स देख सकते हैं जिस प्लेयर का अच्छा स्टेट्स है उसको हमने यलोग अलर से मेंचिन कर दिया तो आप लोग हर एक प्लेयर का style और क्या उसका री सेंट डिसकूर है यहाँ पर क्या उवराल रिकॉर को दाइब 22 मै मुष्विकर रहीं 42 का एवरेज मुहमादुला 39 का एवरेज 29 का एवरेज साकीब का इंगलेंड की तरफ से बटलर 47 की एवरेज जेसन डॉय 42 का एवरेज क्रिशोक 39 का एवरेज डेविड मलार ने एक मैच में 144 चौदर रन बनाये थे हैट टो एड इस्टेट्स की बात करें बॉलिंग से तो देखो बंगलादेश की तरफ से तास्की नहमत पांच मेच मेच है मैधियसन मिराज दो मेच मेच में 4 आदिल रसीत पांच मेच में 13 जौफरा अरच है दो मेच में 5 इस तरीके से रिकॉर्ड है मार्कूट का भी साकीब का 26 का अगर हम बात करें इंगलेंड की तरफ से तो बटलर 43 का वर्ज है वागि डेविड मलान के 114 लास्ट मैच के तो इस तरीके से आप वेन्यू स्टेट्स भी देख सकते हैं और अगर हम बात करें वेन्यू स्टेट्स में बॉलिंग से रिकॉर्ड तो देखो साक सब्सक्राइब का रिकॉर्ड है 42 सिनिंग में 70 विकेट उसके बाद मुस्विक का थाहिम बावन विकेट है तास्कीन का 31 विकेट मेहदी हैसन मिराज तैजुल इसलाम इबादत हुसेन और अच्छा है इंगलेंड की तरफ से आधिल रसी तीन में 8 विकेट बागी सब का डि ट्रेसिट में और सेंटों की बात करें तो मोएन अली से दो बार आउट हुए हैं साकेबल हसं मोज रली से तीन बार आउट हुए है मुहमद दूला मारकुड ने दो बार आदिल रसीदने सब्सक्राय क्या चार गेंदों में दो तो बार दो यह कुछ प्लियर बैटल से जि 28 गधंदों में 3 वा आउट किया यह थोड़ा ऑट देखने लायक रहाएगा इसके अलावा यहां पे अगर आप देखेंगे तो मोयन अली और साकीब स्वारी मोय न लीकुम मैदेशन मिराज और साकीब ने एक बार मैदेशन मिराज ने तीन बार आउट किया बागी सब एक एक बार आउट है उससे ज्यादा कुछ खास कंक्लूजर निकलेगा नहीं जो आपके टीम पे इंपक्ट डाले अब हम चलते हैं टीम सेलक्सिन के तरफ मैं उनके लिए भी टीम दिखा दूँगा मैं दोनों तरीके से हम यहाँ पे अनालिसिस करने वाले बस आप प्लेयर्स के बार में सुनना कब कौन सा प्लेयर के सिच्विशन में अच्छा राएगा तो उसके अकॉर्डिंग आप उसको पिक और आप नहीं पिक करना चाहते तो वह चीजी आप डिसाइड कर सकते हैं ठीक है तो बस ध्यान से सुनना देखो यहाँ पर जौज बटलर यहाँ पर अगर फस्ट बल्लेबाजी आती है इनके टीम की तो आप इनको अपनी टीम में जरूर कंसीडर करें क्योंकि देखो जब भी मौका मिलें का मोस्ट अप टाइम यह परफॉर्म करेंगे उसके बाद लेटन दास इनका रिशेंट फॉर्म काफी अच्छा है लास्ट में कुछ खास नहीं घरबाए बट रिशेंटल इन्होंने कंसिस्टेंश ली रंस बनाया और अपनी टीम के लिए वन अप बेस्ट बल्लेवाजों में से एक निक सब्सक्राब है आप रिशेंट के चार से पांच मैसेज देखेंगे तो कुछ खास स्कोरिंग की नहीं है इसलिए मैंने इनको मैंने इसलिए भी ले लिया है क्योंकि देखकर एक्सपीरियेंस है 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 विकेट कीपिंग से अच्छा पॉइंट देंगे इस पिनस के लिए फिल सॉल्ट आपके लिए अच्छे खिलाड़ी हो सकते हैं अगर इंगलेंड की टीम ने फुल डॉमिनेट किया बड़ा स्कोर चेस करने नहीं मिल रहा है तो यह इजली स्पिनर्स को भी डिफेंट करते वे खेल के जा सकते हैं और बड़ा स्कोर कर सकते हैं बट अगर तो नहीं जीतने देगी इंगलेंड को और आपने देखा होगा कि इनके भी विकर्स गीरे थे ठीक है डेविड मलान ने एक तरब से एंकर करते हुए अच्छी पारी खेली थी और वहां पर अच्छा स्कोरिंग किया था उस सिच्वेशन में आप फिल सॉल्ट को लेके जा स स्पिन के सामने श्रगल करते हैं आपने लास्ट में देखा होगा इन्होंने स्टार्टिंग जो लिया था तो स्ट्राइक रेटिंग का बहुत कम था बट फिर भी इन्होंने पेसेंस दिखाया एंड अच्छा पारी खेला एक सतक जड़ा तो ऐसा सेफ पिक आप इनको अप कटान बना रहें आप इनको बना सकते हैं ऑना सकते-चेम्स रहेंगे क्योंकि बॉलिंग बैकप दे सकते हैं प्लस लास्ट में फिफ्टी का स्कोरिंग भी किया डॉमेस्टिक ली काफ़ी टेलेंटेड माने जाते हैं पर इंटर लेवल पर अभी तक उतना अच्छा पर्फरमेंस नहीं आया था लास्ट में फिल भी थोड़ा ठीक ठाक लेके जाओं क्योंकि हर बार यह पावर प्ले में दो विकेट साय दी दे और अगर इनकी टीम ने डॉमिनेट किया तो हो सकता है कि आपको पूरा समय दे के अच्छा खेल जाए हाला कि रिसेंट फॉर्म इनका बहुत खराब है दस में से एक पारी में चल रहे हैं बागी मे बैकप भी देंगे अगर इनकी डिम चे यह और मॉयनली पांचों गिनवाज के रूप में खेले तो तो उस सिच्वेशन में विल जैक्स मस्ट अपिक रहेंगे क्योंकि बल्लेबाजी से भी अच्छी फॉर्म में थे अभी अच्छी फॉर्म थी उसके बद मोहमाद दुला यह थोड़ा सा नीचे आते हैं इसलिए थोड़ा सा इनका दिक्कत रहता है कि कितनी बल्लेबाजी मिलेगी नहीं मिलेगी बट जब भी बल्लेबाजी मिलती है most of the time यह आपको परफॉर्म करते वे दिखेंगे आफिफुशन रिजेंटली इनका ऐसा हो गया था कि इनकी टीम से most of the time यही परफॉर्म कर रहे थे बट यही प्रॉब्लम रहता इन लोग का कि थोड़े से lower middle order के बल्लेबाज है तो कितनी बल्लेबाजी मिलेगी नहीं मिलेगी वो कहना बहुत मुश्किल है हाला कि इंगलेंड की टीम है तो बल्लेबाजी आना तो almost तय है तो अगर आप लेना जाओ तो ले सकते हो बट मेरे पास already quota पूरा हो चुका है इन प्लियर्स का और प्लियर्स का इसलिए मैं अपनी टीम में इनको select नहीं किया क्योंकि इन से अच्छे options भी मेरे पास available है बट आप मिनी जी एल जी एल खेल रहा हो तो मोहमद दूला आफिफ उसन इनको ऐसा प्लियर्स जरूर रोटेट करना उसके अलावा सक्षेन में साकीब मस्टप बल्लेबाजी गिंदबाजी दोनों करेंगे अपनी टीम के बैस्ट ऑल राउंडर है इसके बाद मोयन एली पांच सब्सक्राइब को साकिब्स के जी टबीस यहां पर टैजल इसलान को लिया उनको निकालके आप इनकलत के सकते हो इस तरीके से इवांगेर के पांच रोज कर बाद कर रहा है मैं दस एक combination भी आपको दिखा दूगा तो उस तरीके से आप कर सकते हो otherwise यहाँ पर हमने जेशन रोय को लिया डेट्स वे मेंने क्रीश वोक्स को छोड़ा है आप क्रीश वोक्स को ले सकते हो फरस्ट इनिंग में डेथ में भी आ सकते हैं प्लस इनके पास देखो दोनों तरफ स्विंग करानी की चमता है पावर प्ले में अच्छे विकेट्स निगाल सकते हैं तो आप इनको अपनी टीम में जगें नहीं बन पाई है जहां के भी सेम करन अभी रेस्ट दिये गए खेलेंगे तो मस्ठपिक रहेंगे उसके बाद मार सब्सक्राइब अपनी टीम के में स्पिनर मस्ठपिक विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर यह भी अपनी टीम के जो है लख्टाम और थोड़क्स इस्पिनर और सामने राइट हिंड़ा है और इन्हों लास्ट में अच्छा खासा परिशान भी किया था इनके बल्लेबाजों सब्सक्राइब करती है बंगलादेश की टीम तब आप तास्कीनिया रहमान के जगे मतलग तैजुल की जगे तास्कीनिया मस्तफ रहमान को लेके जा सकते जो की दथ में आ सकते हैं ठीक है यह आपकी चोईस है अकॉर्डिंग तो सिच्वेशन अब इक लिए तैजुल इसल मॉ安ए केप्टन मॉयाजिक टीम पहली निक में बल्लेवाजी करेगी मॉयाजिक टीम में इनको कैप्टन और साकीब को वीजी कहर सकता हूं क्योंकि उस सिच्वेश्बीस में मॉयानाली ठोड़ ज्यादा बेटर हो जाएंगे और मॉयनाली की टीम भाद में चेजिंग कर ध सकते हो जोफरा अर्चर आधिल रसीद विल जैक्स वस्ट बैट में जेसंट पी शॉल्ट इन लोग को आप ग्रैंड लिग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो ट्रम्पिक के तौर पे विल जैक्स पी शॉल्ट तमें मिगमाल नजमाल हुशन संतों मैं से कोई एक तास्क अगर आपको चाहिए दस एक वाला कॉम्बिनेशन तो इस तरीके से आप टीम मना सकते हो जिसमें मैंने सिर्फ साकीप और महधियसन मिराज और तैजुल इसलाम को लिया है बाकी मेरे पास यहां पर जेम्स विंस डेविड मलान और जौर्ज बटलर आ गई यहां पर मैंने ज्ञेए दस हे के जाकते हो इसमें आप उसलाम की जहीं किसी है की जेगविल जैक्स को भी ले के जा सकते हो तो इस तरीके से आप इसका टीम बना सकते हो और तो होप करते हूं आपने इस वीडियो से काफी को सीखा होगा सीखा होगा तो लाइक जरू करना और इन टीम्स में अगर चेंजेस होएंगे तो मैं आपको टेलीग्राम पर ही इंफर्म करूंगा बिल्कुल फ्री में तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया होप करते हैं आपने काफी को सीखा होगा अब मिलते अगली वीडियो में जब तक लिए जैहिंद